हेलो प्यारे बच्चों, मैं KAPIL CHOUDHARY स्वागत करता हूं आपका आपके अपने परिवार INSPIRALL STUDY में। और बच्चों आज मैं आपको दिखाई नहीं दे रहा हूं, लेकिन बहुत ही अच्छी चीज़ें आपको आज दिखाने वाला हूं। आज हम बात करेंगे सजीव जगत के क्लास 11th BIOLOGY के पहले चैप्टर के MCQ'S, यानी कुछ ऐसे क्वेश्चंस जो मेनली आपके एग्जाम में आते रहते हैं। और भी क्वेश्चंस हैं जो मैं आपको कराऊंगा, लेकिन आ, मैंने सोचा है कि कुछ रिवीजन के लिए मैं आपको दे दूं चार पांच क्वेश्चंस, ठीक है। तो यहाँ पर हम छः सात क्वेश्चंस के बारे में स्टडी करेंगे, इसी चीज़ के बारे में हमें जानना है। देखिए अब स्टार्टिंग में मैं आपको क्या बता रहा हूँ कि आप किस तरीके से किसी ऑप्शन को चूज़ करें, ठीक है। तो यहाँ ध्यान देना है। सबसे पहला क्वेश्चन हमारे पास है, सजीवता का लक्षण क्या है, ठीक है। यानी कोई लिविंग बीइंग है, ठीक है, यानी कोई क्या है, लिविंग बीइंग है। ये उससे ये पूछा जा रहा है कि आपका लक्षण क्या है। तो अगर कोई लिविंग है तो क्या वो सांस लेता है, ठीक है, क्या वो उसमें ग्रोथ होती है, वृद्धि होती है, ठीक है, या फिर वो प्रजनन करता है, ठीक है, या फिर वो प्रजनन करता है। तो बच्चों मैं आपको बता दूं कि जो सजीव होते हैं आपके, ठीक है, जो आपके सजीव होते हैं यानी जो आपकी लिविंग होते हैं, उनका मेन फंक्शन क्या होता है, वो सांस भी ले सकते हैं, ग्रोथ भी होती है उनके अंदर और प्रजनन भी करते हैं। तो मेरे हिसाब से जो ऑप्शन है इसका वो क्या रहेगा, डी रहेगा, ठीक है। यानी सजीवता का जो लक्षण है, सजीवता के लक्षण में सजीव श्वसन भी करते हैं, ग्रोथ भी करते हैं और आपके प्रजनन भी करते हैं। तो मेरे हिसाब से जो रहेगा वो आपका क्या होगा, सभी, यानी कि सारी चीज़ें करते हैं, ठीक है। अभी उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन पे हम चलेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्या है, पृथ्वी पर सब जीवों के लिए अंतिम ऊर्जा स्रोत है, ठीक है। पृथ्वी पर सब जीवों के लिए अंतिम ऊर्जा स्रोत कौन सा है, ये भी हम देख लेते हैं। बात करते हैं सबसे पहले ग्लूकोज की। देखिए इसमें क्या बोला गया है कि सब जीवों के लिए जो लास्ट एक सोर्स बच जाए, है ना, वो लास्ट सोर्स क्या बच जाएगा। तो क्या वो ग्लूकोज है? नहीं हो सकता। क्या वो फूड है? नहीं हो सकता। क्या वो एटीपी है? नहीं हो सकता। अब होगा कौन सा? देखो अगर इसमें क्या बोला कि अंतिम ऊर्जा स्रोत, यानी कि लास्ट में जब कोई हमारे पास कुछ कुछ हो ही ना तो हम कैसे एनर्जी ले सकते हैं। तो सिंपल सी बात है, हमारा जो डी ऑप्शन है वो करेक्ट सही है बिल्कुल, ठीक है बच्चों। तो ये हमारा हो गया हमारा क्लियर। अब बढ़ते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्या है, ठीक है, वर्गीकरण की सबसे बड़ी इकाई कौन सी है, ठीक है, वर्गीकरण की सबसे बड़ी इकाई कौन सी है, कैसे बताओगे? मैंने आपको अपनी लास्ट वीडियो में बताया था कि स्पीसीज से स्टार्ट होकर के ये लास्ट कहाँ रुकता है, जाकर के किंगडम तक रुकता है, ठीक है। तो सबसे बड़ी जो आपकी इकाई है वो किंगडम है, ठीक है, कौन सी है, सी। तो ये आंसर हमारा क्या हो गया, सी हो गया। जिस बच्चे ने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया चैनल, वो चैनल को सब्सक्राइब कर दें। अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। टैक्सॉन का अर्थ है, टैक्सॉन का क्या अर्थ है? देखो बेटा, मैंने आपको टैक्सॉन के अर्थ के बारे में बताया था कि टैक्सॉन का अर्थ क्या है, ठीक है। क्या बताया था मैंने क्या टैक्सॉन का अर्थ क्या। अब देखिए इसमें क्या देखते हैं हम, टैक्सॉन क्या एक वंश है? नहीं है, ठीक है, क्योंकि हमने ये पढ़ाई नहीं कि वंश है।
ठीक है, उसके बाद एक जाति है, ये भी गलत बात। अब इन दोनों में से कोई हो सकती है। तो हमने बोला था कि ये रैंक और जो आपका टेक्सोन है, जो आपकी टेक्सोनॉमी कैटेगरीज हैं वो आपकी रैंक में डिवाइड होती है। तो रैंक आपकी क्या है, तो यहाँ किसी वर्गीकरण समूह, कोई वर्गीकरण समूह है उसका कोई पद, यानी कि हमारा ऑप्शन नंबर डी इसमें बिल्कुल करेक्ट है। ठीक है बच्चों, क्या है इसमें, करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं हम अपने। आईसीबीएन का पूरा नाम बताओ। ठीक है बेटा, ये क्वेश्चन आपका आप, ये नहीं है, मैं आपको बता देता हूं कि आईसीबीएन का पूरा नाम मैंने आपको क्या बताया था, मेरी जो लास्ट वीडियो थी उस लास्ट वीडियो में मैंने आपको बताया था कि आ, मेरा जो आईसीबीएन है और आईसीजेडएन, यानी एक आईसीबीएन बताया था मैंने आपको और एक आईसीजेडएन मैंने आपको बताया था कि दोनों की फुल फॉर्म क्या होती है। तो सिंपल सी बात है, हम ये भी जान लेते हैं यहाँ पर। ठीक है, आईसीबीएन की जो फुल फॉर्म होगी वो international international code of code of botanical nomenclature. ठीक है, क्या होगी, international code of botanical nomenclature. अगर आपने क्या करना है, अगर आपने जूलॉजिकल बताना है तो यहाँ पे, अगर आपने जेडएन बताना है तो यहाँ पे आप क्या करेंगे, जूलॉजिकल नोमेनक्लेचर। क्लियर है बात, इतनी बातें क्लियर हो गई होंगी। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं हम। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्या है उसको भी जरा देख लेते हैं। तेंदुए का वैज्ञानिक नाम क्या है? देखो बेटा, ये आपको याद करने पड़ेंगे। आपका मैंगो का भी है, आपका मैंगो का मैंजीफेरा इंडिका है, आपका जो ह्यूमंस है, ह्यूमंस का नाम होमोसेपियंस है, ठीक है, होमोसेपियंस। ठीक है बच्चों, तो यहाँ आपको इस इसके बारे में ध्यान देना है कि किस तरीके से हम इसको कर सकते हैं। तो यहाँ पर मैं आपको बता दूं कि जो तेंदुए का नाम है, ठीक है, जो तेंदुए का नाम है, वैज्ञानिक नाम, हमने आपको बोला था कि स्टार्टिंग में एक तो क्या लिखा जाता है, जीनस लिखा जाता है, उसके बाद क्या लिखी जाती है, आपकी स्पीसीज लिखी जाती है। ठीक है, क्लियर है। तो यहाँ पर क्या होगा, आपका जो तेंदुए का जीनस है वो पेंथेरा है और आपका जो स्पीसीज है वो लियो है। तो यहाँ पर ऑप्शन क्या रहेगा हमारा, हमारा ऑप्शन रहेगा पेंथेरा लियो, यानी ए ऑप्शन हमारा कंप्लीटली सही है। जिस बच्चे ने सब्सक्राइब नहीं किया चैनल को सब्सक्राइब भी कर ले, आगे ऐसी वीडियो आपको मिलती रहेंगी। ठीक है, और इसके बहुत सारे ऐसे क्वेश्चन हैं जो मैं आपको आगे भी कराने वाला हूँ, ये थोड़े इंपॉर्टेंट थे इसलिए आपको मैंने करा दिया कि आपको पता चल सके किस तरीके से आपको ये उठाने हैं। ठीक है, हमें केवल ऑप्शन से उठाना है, हम पर्सनल पढ़ के हम सब ऑप्शन नहीं देखेंगे, हम केवल वन बाई वन, मान लो पहले ये ऑप्शन उठा लिया हमने, फिर ये ऑप्शन उठा लिया, फिर ये उठा लिया, फिर ये उठा लिया। तो हमें क्या करना है, हमें उसी डिटेल को लेकर के चलना है जिस तरीके से हम अपना एग्जाम्पल हम हम अपना आंसर लगा सकते हैं। अब नंबर सेवन, जीवों के अध्ययन के लिए जीव विज्ञान का प्रथम उपयोग किसने दिया? मैंने अपनी वीडियो स्टार्ट करते ही आपको बता दिया था कि जीव विज्ञान के अध्ययन के लिए जीव विज्ञान, जीवों के अध्ययन के लिए जीव विज्ञान का प्रथम उपयोग किसने किया। अब ये पुरकिंजे है, पुरकिंजे ने क्या करा था, प्रोटोप्लाज्म दिया था।
ठीक है, क्या दिया था? प्रोटोप्लाज्म दिया था। ठीक है, उसके बाद एरिस्टोटल आपके क्या हैं? जीव विज्ञान के फादर हैं। जीव विज्ञान के क्या हैं? फादर हैं। आपके जीव विज्ञान के फादर भी हैं और आपके जूलॉजी के फादर भी अरस्तु ही हैं। ठीक है, हक्सले ने आ, कुछ बताया था शायद, थ्योरी के बारे में कुछ बताया था। ठीक है, वो आगे हम डिस्कस करेंगे क्या बातें हैं इसकी। उसके बाद जो लास्ट ऑप्शन हमारे पास बचता है वो है लेमार्क। ठीक है, क्या ऑप्शन बचता है हमारा? लेमार्क ऑप्शन बचता है। तो लेमार्क और ट्रेविरेनस, यानी लेमार्क और ट्रेविरेनस ने सन 1802 में विज्ञान यानी जीव विज्ञान शब्द का उपयोग किया था। ठीक है, क्लियर हो गई बातें। तो आज की वीडियो बस इतना ही है इसमें। जिस बच्चे को वीडियो पसंद आई हो तो वो वीडियो को क्या करें, वीडियो को लाइक करें। ठीक है, क्या करना है, लाइक करना है और सब्सक्राइब करना है। ठीक है, अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो। क्लियर है बातें। आज के लिए इतना ही। जय हिंद, जय भारत।